Hello student, this is second lecture of science class third. Previous video में हमने जाना था कि डिफरेंट टाइप्स के एनिमल्स क्या होते हैं। इसमें हम जानेंगे how animals eat food, animals खाना कैसे खाते हैं। Animals eating habits depend on the type of food it eats. तो एनिमल जो खाना खाते हैं उसके आधार पर इनको बांटा जाता है। तो कैसे होते हैं, पहले प्लांट ईटिंग एनिमल्स जो क्या खाते हैं, प्लांट खाते हैं। Plant eating animals have sharp and broad biting front teeth which help them to bite grass and leaves easily. जो प्लांट खाने वाले एनिमल्स होते हैं उनके दांत जो होते हैं बहुत शार्प तेज होते हैं, चौड़े होते हैं। आगे के दांत उनके जो किस में हेल्प करते हैं, उन्हें घास को और पत्तियों को चबाने में, खाने में, काटने में हेल्प करते हैं। They also have strong and flat grinding teeth to chew the food properly. और उनके बहुत मजबूत और फ्लैट यानी चपटे खाने को पीसने वाले दांत होते हैं ताकि ये खाने को अच्छी तरीके से चबा सकें। Most of the monkeys are herbivores, अधिकतर मंकी शाकाहारी होते हैं। But many of them are omnivores, लेकिन अधिकतर उनमें से कई सारे ऐसे हैं जो ओमनीवोर्स यानी सर्वाहारी भी होते हैं। They eat fruits, leaves, flowers, insect and small birds. वे फल, सब्जियां, पत्ती, फल, फूल, कीट और छोटे पक्षियों को भी खा लेते हैं। कट च्यूइंग एनिमल्स और रूमिनेंट्स, ये क्या होते हैं, चबाने वाले, जुगाली करने वाले, जैसे गाय और भैंस होते हैं। तो कट च्यूइंग एनिमल्स और ruminant first swallow the plant part quickly. तो रूमिनेंट्स क्या करते हैं, सबसे पहले जो भी प्लांट पार्ट है उसको जल्दी से खा लेते हैं। Later on they bring the food back into their mouth to chew it properly and swallow it again. बाद में ये जो खाना इन्होंने खाया था वो वापस से मुंह में लाते हैं, यानी जो खाना इनके पेट में चला जाता है वापस से फिर से मुंह में लाते हैं और इसको प्रॉपरली अच्छे तरीके से चबाते हैं दोबारा से। This is called chewing the cud. तो इसको क्या कहते हैं, च्यूइंग the कड बोलते हैं, यानी च-, जो गाली करने वाले एनिमल्स या चबाने वाले। Cows, buffalo, sheep, camel and giraffes are ruminant. तो ये सभी क्या होते हैं, रूमिनेंट्स होते हैं। रूमिनेंट, रूमिनेंट्स क्या होते हैं, इनके जो, इनका जो पेट, पेट होता है उसमें फोर चैम्बर्स होते हैं, हम लोगों की तरह इनका नहीं होता है। Gnawing animals like rats, rabbits and squirrel have very sharp long front teeth to bite into seeds, fruits etcetera. तो दाना खाने वाले एनिमल्स होते हैं जैसे रैट है, रैबिट है, चूहा, खरगोश, गिलहरियाँ, इनके जो दांत होते हैं सामने के वो बहुत ज़्यादा शार्प होते हैं और लॉन्ग होते हैं, लंबे होते हैं, ताकि ये बीजों को, फलों को आसानी से काट सकें। They bite their food repeatedly with front teeth. तो इतनी तेज़ी से ये अपने जो इनके सामने के दांत होते हैं उनके बहुत तेज़ी से दानों को ये काटते हैं।
तो यहाँ पे हमें टू टू एग्जाम्पल्स देने हैं। Lap up milk and water, जो पानी को क्या करते हैं, पीते हैं, तो वो कौन से हैं? डॉग और कैट, जो कैसे करते हैं, जीभ बाहर निकाल के उसको पानी को पीते हैं। ईट लीव्स, जो पत्तियाँ खाते हैं उनके टू एग्जाम्पल दो। ईट नट्स, जो नट्स खाते हैं उनके टू एग्जाम्पल्स आपको अपनी बुक में यहाँ पे फिल करने हैं। Elephants have large trunk which help them to eat plant and drink water. Elephant की क्या होती है, लंबी सूंड होती है जिससे वो प्लांट को खाता है और पानी पी सकता है। They use their trunk to spray water like a fountain into their mouths to drink water and over their body to bath. तो ये क्या करता है, अपनी जो लंबी सूंड होती है उसको, उसके पानी को एक झरने की तरह यूज़ करता है और क्या करता है, अपने बॉडी को भी नहलाने का भी काम करता है और उससे पीता भी है। Giraffes have long necks which help them to eat from the higher branches of trees. Giraffe की लंबी गर्दन होती है जो उसे हेल्प करती है कि ऊंची ऊंची पेड़ों की शाखाओं को भी वो खा पाता है। फ्लैश ईटिंग एनिमल्स और carnivores have very sharp and pointed teeth which help in tearing flesh of their prey. जो मांस खाने वाले एनिमल्स होते हैं, जो सा-, मांसाहारी होते हैं, उनके बहुत कैसे दांत होते हैं, बहुत तेज होते हैं, शार्प होते हैं और पॉइंटेड होते हैं, जो क्या करते हैं, मांस को या दूसरे जो शिकार होते हैं उसके मा-, उसको फाड़ने का काम करते हैं। They also have strong grinding teeth at the back to chew meat and bones. और उनके बहुत मजबूत पीसने वाले दांत होते हैं ताकि कि वो क्या कर पाते हैं, मीट को या हड्डियों को भी अच्छे से चबा पाते हैं। तो यहाँ पे circle the odd one out है वो करना है, तो यहाँ पे काऊ, जिराफ और हाइना हो जाएगा, क्योंकि काऊ क्या है, हर्बीवोर है, ये सार, ये क्या है, ये भी हर्बीवोर है, बाकी ओमनीवोर्स हैं, और ये स्केवेंजर है, बाकी सभी क्या हैं, हर्बीवोर्स हैं। बाकी काम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे।